SHRI education.
नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूं मैं आप सभी का SHRI education की तरफ से और मेरा नाम है रवि। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लेक्चर नंबर 9 पढ़ने वाले हैं SSC CGL के बारे में, जो हम पढ़ रहे हैं भारत का भूगोल, जो कि important MCQ की सीरीज़ है, उसका ये वीडियो नंबर 9 है। इसके, इसके पहले 8 वीडियो अपलोड हो चुके हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो हैं, अगर आपने देखे होंगे तो आपको मालूम होगा, क्योंकि ये क्वेश्चन इतने इंपॉर्टेंट है, ये इसी टाइप के क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलेंगे जो आपका एग्जाम होने वाला है SSC CGL का। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो आज के इस वीडियो हम देखेंगे, ज़्यादातर वो क्वेश्चन देखेंगे कि जो हमारे भारत के जो शहर है वो किन नदियों के किनारे बसे हुए हैं। जैसा कि आप जानते हैं ये भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये हम देखेंगे। चलिए पहला क्वेश्चन जो हमारा बहुत आसान क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शहर गंगा नदी के तट पर स्थित नहीं है? तो कानपुर देखिए ये गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है, पटना भी बसा हुआ है, बनारस भी बसा हुआ है, मगर दिल्ली जो है आपका गंगा नदी के किनारे नहीं बसा हुआ। ये कहाँ बसा हुआ है? ये यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है। कहाँ पे? यमुना नदी के किनारे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा नगर गोमती नदी के किनारे स्थित नहीं है? ये पूछा हुआ, गोमती नदी के किनारे कौन सा नगर स्थित नहीं है? चित्रकूट जो है ये आपका गोमती नदी के किनारे नहीं है। बाकी लखनऊ, जौनपुर, सुल्तानपुर ये सब क्या हैं? गोमती नदी के किनारे बसे हुए हैं। अगला क्वेश्चन, गंगा नदी कौन सी प्रांतीय राजधानी स्थित है? ये क्वेश्चन है, गंगा नदी पर, गंगा नदी पर कौन सी प्रांतीय राजधानी स्थित है? तो याद रखिए पटना जो है वो गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, गंगा, यमुना और अदृश्य सरस्वती के संगम पर स्थित नगर है। गंगा और यमुना का संगम कहाँ होता है? इलाहाबाद में होता है। और ये अदृश्य सरस्वती मतलब काल्पनिक ये माना जाता है, ठीक है। गंगा यमुना का जो संगम होता है कहाँ वहाँ होता है? इलाहाबाद में होता है। अगला क्वेश्चन, पणजी जो कि गोवा की राजधानी है किस नदी पर अवस्थित है? तो ये मांडवी नदी के किनारे बसा हुआ है। मांडवी नदी ये अरब सागर में गिरती है, कर्नाटक से आती है, गोवा से होते हुए अरब सागर में गिर जाती है। अगला क्वेश्चन, आगरा किस नदी के किनारे स्थित है? तो आगरा जो है आपका वो यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है। आंध्र प्रदेश की राजधानी हैदराबाद किस नदी के तट पर स्थित है? मूसी नदी के तट पर स्थित है। दोस्तों हमारे जो हमारा चैनल है उसमें फोल्डर में जाके आपको जो प्लेलिस्ट है उसमें बहुत सारे फोल्डर मिल जाएंगे आपको। उसमें फोल्डर है जीके ट्रिक्स नाम का या static gk ट्रिक्स, उसमें नदियों और उनके किनारे बसे हुए शहरों को याद करने की ट्रिक बताई गई है। जैसे हैदराबाद मूसी, मूसी मतलब चूहा, मूस मूस कह सकते हैं ना, हैदरारा, तो उसमें कौन घुस गया? मूस घुस गया। तो हैदराबाद को मूसी से याद कर लेंगे, ठीक है। हैदराबाद किसके किनारे बसा हुआ? मूसी नदी के किनारे। जम्मू कश्मीर के राजधानी श्रीनगर किस नदी के तट पर स्थित है? तो ये झेलम के तट पर है, ठीक है। आप जानते हैं श्रीनगर में हमेशा आए दिन वारदात होती रहती है, तो वो वारदात जो है हम झेल रहे हैं, तो श्रीनगर झेलम ट्रिक हो गया, आसान ट्रिक। सूरत की नदी के, सूरत किस नदी के तट पर है? सूरत किस नदी के तट पर स्थित है? तो सूरत जो है वो तापी नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है। गुस्से में सूरत तप जाती है ना, तो इसे याद कर लेंगे तापी। उज्जैन किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो उज्जैन याद रखिए क्षिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। यहाँ पर कुंभ मेला भी लगता है बहुत बड़ा। जमशेदपुर किस नदी के तट पर स्थित है? जमशेदपुर स्वर्ण रेखा नदी के तट पर स्थित है। नासिक किस नदी के तट पर स्थित है? तो नासिक आप सब जानते होंगे गोदावरी नदी के तट पर स्थित है। महाराष्ट्र में है नासिक और गोदावरी का उद्गम स्थान भी वहीं पर है। अगला क्वेश्चन, जौनपुर किस नदी के तट पर स्थित है? तो जौनपुर जो है गोमती नदी के तट पर स्थित है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा नगर किसी नदी के तट पर स्थित नहीं है? सूरत जैसा कि बताया हमने तापी नदी के किनारे बसा हुआ है, कटक महानदी के किनारे बसा हुआ है, भोपाल जो है किसी नदी के तट पर स्थित नहीं है। तो मैसूर जो है कावेरी और काबिनी, कावेरी और काबिनी के बीच में स्थित है, तो कावेरी और काबिनी, ठीक है, तो मैसूर, तो भोपाल आंसर हो जाएगा आपका। गंगा नदी के किनारे स्थित सबसे बड़ा शहर कौन सा है? देखिए बनारस जो है ये भी गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है, पटना भी बसा हुआ है, कानपुर भी बसा हुआ है, इलाहाबाद भी बसा हुआ है, मगर चारों में से कानपुर जो है सबसे बड़ा शहर है जो कि गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है। निम्नलिखित में से कौन सा शहर गंगा के तट पर नहीं बसा हुआ है? तो कानपुर बसा हुआ है गंगा किनारे, पटना, बरौनी, दिल्ली जो है ये नहीं बसा हुआ है। दिल्ली यमुना नदी किनारे बसा हुआ है। यमुना नदी जो कि गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी है। स्टील सिटी राउरकेला, राउरकेला उड़ीसा में है, किस नदी के किनारे स्थित है? तो राउरकेला जो है ब्राह्मणी नदी के किनारे बसा हुआ है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सरयू नदी के किनारे कौन सा शहर स्थित है? तो सरयू नदी के किनारे जो है अयोध्या स्थित है। अयोध्या जो है सरयू नदी के किनारे बसा हुआ है। अगला क्वेश्चन देखिए, कावेरी नदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है? तो कावेरी नदी के किनारे ये चार ऑप्शन बताना आपको। मेन आ जाएगा तिरुचिरापल्ली स्थित है, ठीक है, ये आ जाएगा तिरुचिरापल्ली। जो मैसूर है, मैसूर देखिए बीच में है कावेरी और काबिनी के, ठीक है, तो हमने आपको बताया था। तो इसमें सटीक आंसर क्या होगा? तिरुचिरापल्ली एकदम एग्जैक्ट किनारे बसा हुआ है।
साबरमती नदी किस शहर के किनारे बहती है? निम्न तो साबरमती जो है अहमदाबाद के किनारे बहती है। नासिक किस नदी के किनारे स्थित है? तो नासिक जो आपका है वो गोदावरी नदी बता दिया हमने, बहुत इजी क्वेश्चन है। निम्न में से कौन सी नदी के तट पर गोरखपुर स्थित है? तो राप्ती नदी के किनारे बसा हुआ है गोरखपुर। और राप्ती नदी किसकी सहायक नदी है? घाघरा की सहायक नदी है, ठीक है, घाघरा की सहायक नदी है। और घाघरा किसकी सहायक नदी है? घाघरा गंगा की सहायक नदी है, गंगा मिल जाती है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन थे भारत की जो नदियां हैं उनके किनारे बसे हुए शहरों को याद करना है आपको, ये एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और ट्रिक आपको उस वीडियो में मिल गया होगा, आप देख लीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा दोस्तों, और ये क्वेश्चन जो है ये कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप जानते हैं ऐसे स्टैटिक जीके क्वेश्चन आ जाते हैं एग्जाम में। स्क्रीन पर चार वीडियो आपके आ रहे हैं, इंपॉर्टेंट वीडियो है, देख लीजिएगा। हम आपसे मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।